मामा अंगम में भाग लेने के लिए अगर एक भी यो धवल्लो राज से जा रहा है तो वो यहां की औरतों के मन में जल्ती बदले की आग की वजह से है ऐसी ही विरंगनाओं की कोक से मैंने औरतों में जनम लिया है प्रभास में क्या कहा? इसके हाँ से ये फिल्म शूट गई नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी होस्ट पंकरी और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है बॉलीग्राइट स्टूरियोस में दोस्तों मैं वीडियो शूरू करो उससे पहले आप सबके लिए बहुत-इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है अगर आप भी सिर्मा के दुनिया से जुड़ना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं तो हम आपके लिए बहुत-ई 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 मौका लेकर आए हैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जॉब लिंक पर जरूर क्लिक कीजिए और इस उपोचिनिटी का भर पूर फायदा उठाईए दोस्तों हम बाहुबली फिल्म की बात कर रहे थे और मैंने आप से कहा था कि कैसे इस फिल्म के थूरू हमें पता चला था जो की पहली फिल्म आई थी कि महिश्मती कौन सा राज्य है उसमें महेंदर बाहुबली कौन है उसके पिता कौन थे और वो कितने बड़े राजा थे अब इस फिल्म के एंड में हमें इस बात पर छोड़ दिया गया कि आखिर कटप पाने बाहुबली को मारा क्यों तो इन सारे सवालों के जवाब हमें दूसरी फिल्म में तो मिल जए अब जब इस फिल्म का तीसरा पार्ट आने वाला है तो ऐसा हो सकता है कि इसमें दिखाया जाए कि भलाल देव के पिता उसकी मौत का बदला ले महिश्मती से और वो भी किसी पुरानी दुष्मन के साथ मिलकर अब ये काफी जादा इंट्रेस्टिंग होगा देखना वहीं फिल्म में हमें एक नए दुश्मन के एंट्री भी दिखाई जा सकती है जो कि महिश्मती पे कब्जा जमाना चाहता होगा और ये काफी जादा इंट्रेस्टिंग होगा देखना कि अब महेंद्र बाहुब इतनी जादा excitement को देखकर उनका मन बदल सकता है और वो बाहुबली 3 बनाने के बारे में जरूर सोचेंगे और हाल ही में प्रभास ने एक इंटर्व्यू में ये भी कहा था कि वो राज मॉली के साथ फिर से एक प्रजेक्ट करना चाहते हैं तो ऐसा जरूर हो सकता है कि प्रभास और राज मॉली मिलकर फिर से हमें बाहुबली 3 में दिखाए दे और इस बार कुछ नया भी देखने का मिले जैसे कि एक नए दुश्मन के इंटरी हो सकती है फिल्म में दोस्त आपको ये भी बताएं कि इस फिल्म में जितने भी हीरो हिरोईंस कास्ट हुए हैं जो मेंन लीड्स में हैं वो मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे जी हाँ काफी सारे आक्टर्स ने बाहुबली में कास्ट होने का मौका गवा दिया था भलाल देव की रोल के लिए पहले जौन इब्रहम को अप्रोच किया गया था लेकिन उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया कोई रिस्पॉल्स नहीं दिया दूसरी और रितिक रोशन को बाहुबली के लिए अप्रोच किया गया था लेकिन उन्होंने भी इस रोल से मना कर दिया मोहनलाल को कटपा का रोल आफर हुआ था और नयांतारा को राजमाता शिवगामी का लेकिन ये ओफर्स भी इन दोनों ने नकार दिया और फिर ये रोल्स मिल गए जो आक्टर्स हम आज देख पाए हैं तो काफी अच्छा भी है शुकर भी मना सकते हैं कि अच्छा हुआ इन लोगों ने ये ओफर्स मना किये ता कि हम लोगों को प्रभास और उनुश्का शेटी को देखने का मौका मिला अब ये भी सवाल उठ रहे हैं कि बाहु बली त्री में प्रभास के ओपसिट कॉनकास्ट होगी और राज मौली इस बार हमारे लिए क्या नया और यूनीक लेकर आएंगे इस कहानी में ये देखना काफी जादा इंट्रेस्टिंग होगा तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और बॉली गराज स्टूडियोज को भी जरूर सब्सक्राइब दीजे आज की स्क्रिप लिखी है जोती ने झाल चाल